क्या आपको पता है कि जिनको आप अपना हिरो मानते हैं वे ही आपके सबसे बड़े दुस्मन हैं कैसे आईए समझते हैं इस वीडियो में आज इस सोसल मेडिया के दौर में इंफिलेंसर बनना आशान हो गया है हर कोई चाहता है कि मेरे फैंसों मुझे लाखो लोग जाने है और ऐसा हो भी रहा है पर मुझे प्रॉब्लम इस बात से हो रही है कि जिन लोगों ने इन्हें इतना बड़ा बनाया कि आज ये लाखो करोर रुपे महीना कमा रहे हैं लेकिन फिर भी ये लोग अपने फैंस को ही बरबात करने में लगे हुए हैं कुछ पैसों के लिए ये लोग कुछ ऐसा कर रहे हैं जिन से लोगों का नुक्षान हो रहा है तो ये तो बात रही सोचल मेडिया इन्फ्लियंसर की जिसमें यूटूब, इंस्टाग्रम और फेस्बूकर और और जितने ब इस तरह का अप्स है जितने ब के सोचल मेडिया फ्लेटफॉर्म्स हैं वहाँ के लोग मौजूद हैं फिल्म एक्टर्स और एक्टरेस के भी कुछ यही कहानी है उनमें से भी कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने फैंस को ही बरबाद कर रहे हैं प्लेयर्स खिलाडी खास करके क्रिकेटर्स जो यह बोलते हैं कि हम लोग देश के लिए खेलते हैं लेकिन आज वे देश के लोगों के साथ ही खेल रहे हैं तो इस तरह के लोगों को हम लोग कैसे पहचान सकते हैं जो आपका नुक्षान पहुचा रहे हैं तो इसके लिए बहुत यह आसान तरीक है आपको बस इस बात का ध्यान देना होगा कि आपके जो भी गुरूज हैं जो भी हीरोज है जो भी influencer हैं जिनको आप follow करते हैं वे किस तरह की चीजे promote करते हैं वे कैसी चीजों का परचार परसार करते हैं अगर वे अच्छी चीजों का परचार परसार करते हैं अगर वे अच्छी चीजों का परचार परसार करते हैं आप जिनको आइडल मानते हुए कर रहे हैं तो उनसे प्रीज सावधान रहे हैं A11, B11, C11 इस तरह के एप्स का परचार करने में लोग लगे हुए हैं मैं खुल के नाम नहीं ले सकता है क्योंकि मेरा चैनल ये रात रात गायब हो जाएगा और मुझे पता भी नहीं चलेगा पर मैं जो बोलना चाहता हो सकता है आप समझ रहे हैं मेरी बात को नमबर टू, एलकोहल या किसी भी तरह की नसीली चीज नमबर थ्री, गुटका या तंबाको, नमबर फॉर, कोल्ड रिंक और नमबर फाइफ, आप अपना दिमाग खुद लगाए कि अगर कोई इंफल्वेंसर ऐसी चीजों का प्रमोट कर रहा है जो आपके इसाब से नहीं होना चाहिए, और आप उसके फैन हो, तो सावधान हो चाहिए मैं आपके सामने एक पोश्ट पढ़ देता हूँ देश उस दौर से गुजर रहा है, जहां एक्टर गुटका खाने को बोल रहे हैं और क्रिकेटर्स जुवा खेलने को अब यह सई है अगलत किसको पड़ी है, क्योंकि सबको अपना-पना कमिशन मिल रहा है और एक ऐसा इन्वारिमेंट बनाने की कोशिस की जा रहे है कि अरे सट्टे बाजी तो बहुत अच्छी चीज है, इसमें सब लोग पैसा लगाएं और कमाएं एक पॉजिटिव इन्वारिमेंट क्रियेट करने की कोशिस की जा रहे है पर इसकी काली सच्चाई यह है, कि इसमें जितने भी लोग पैसा लगाते हैं उसमें सदिक्तर लोग बरबाद हो जाते हैं सटे की जब लत लग जाती है, जब आप जुवा खेलना सीख जाते हैं तो फिर उसको मीटाना बहुत ही मुस्किल हो जाता है कई बार तो लोग अपने घर बार तक बेचने को तयार हो जाते हैं और इसमें सबसे जादा अगर कोई फसा है तो अपने देश का इस्टूडेंट जो इस्टूडेंट अभी पढ़ाई कर रहा है वो लोग छोड़ के इसमें सटे वाजी में लग गए हैं अब क्रिकेटर्स ये सब चीजे प्रमोट करेंगे तो यही होगा क्लासिक्स में पढ़ने वाले बच्चे जुवा खेल रहे हैं कई के तो पैरेंट्स को भी पता है लेकिन वो भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं इन सेलिब्रेटियों के चकर में बहुत लोग का ब्रेन वास हो चुका है कि जुवा एक अच्छी चीज है पर मैं दोबारा बोलना चाहूँगा इस तरह की चीजों से अपने बच्चों को दूर रखिए इन किर्केटरों के चकर मत पढ़िए इनके पास बहुत पैसा है पर आप लोगों के पास पैसा नहीं है अपने बच्चों को लगाए स्किल सीखने पर अच्छी नौलिज गेन करने पर उनको फोकस कराईए अगर आपको वीडियो अच्छी लेगी तो फ्लीज लाइक कर दिजएगा रेक्स गयान को सब्सक्राइब कर लिजी इसे तरह की और वीडियो देखने के लिए और अगर आपने ये वाले वीडियो नहीं देखिए तो प्लीज आप इसको देखिए ये भी काफी अच्छी वीडियो है